आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे पावर ऑफ साइलेंस की, ठीक है, कि चुप रहने की ताकत कितनी बड़ी होती है। इसमें मैंने लेक्चर लिया था ऑलरेडी। बात करेंगे सात जगह जहां पे आपको कम बोलना है थोड़ा। एक बच्चे का सिलेक्शन हुआ है, मुझे बहुत अच्छा लगा, कल फोन आया था, बहुत जल्द हम उनका इंटरव्यू लेंगे। तो उन्होंने बताया कि सर मैं जज में सिलेक्ट हुआ हूँ पीसीएजे में, और बहुत ऐसे फ़ोन्स आते रहते हैं, मुझे मैसेज आते रहते हैं, बट मेरी बहुत ज़्यादा आदत नहीं है कि इसको शो ऑफ करूँ या मतलब पता नहीं, मुझे अंदर से अच्छा बहुत, मतलब मेरी टीम कहती है कि सर इसको डालिए टेस्ट टीम, मेरा अंदर से मन नहीं करता है, बट उनका मैं इंटरव्यू लाने की कोशिश करूँगा। तो बता दें कि जो इस तरीके के सर आप लेक्चर्स लाते हैं, मोटिवेशन लेक्चर्स, ये बड़ी हेल्प करते हैं, ओके, और ये बहुत लोगों की हेल्प करते हैं, that I can see जितने मैसेज आते हैं। सुनो, क्लासेस शुरू हो गई हमारी आंसर राइटिंग की। चार सौ नब्बे रुपये की सिर्फ आपको इतने ही पैसे देने हैं। आपने बिल्कुल सही सुना, दस से पंद्रह हजार रुपए का बाहरी कोर्स मिलता है, लेकिन हम आपको सिर्फ चार सौ नब्बे रुपये का दे रहे हैं। तो फटाक से कोर्स को अवेल करो, क्योंकि आज एथिक्स की क्लास है, कल एसे राइटिंग की क्लास हुई थी, सब बच्चे पगला गए हैं। आ जाओ। तो सबसे पहले तो अगर हम बात करते हैं कब आपको चुप रहना, जब अगर आपको पूरी कहानी नहीं पता है तो चुप रहिए। कुछ लोगों की आदत होती है कि बिना बात के हर जगह कूदेंगे, वो हर जगह कूदेंगे। कुछ लोगों की आदत होती है पूरी कहानी जाने बिना बोलेंगे, बस बोलते ही रहेंगे। अगर आपको बिल्कुल भी नहीं पता है तो मत, किसी दो लोग या तीन लोग अगर झगड़ रहे हैं तो उनके पचड़े में मत पड़िए, विलन आप ही साबित होंगे। बहुत ज्यादा हीरो या हीरोइन ना बनिए कि हमारी एडवाइस, जब तक तुमसे कोई एडवाइस ना मांगे तब तक बिल्कुल ना दो, ठीक है। बेवकूफ ना बनो, एकदम दूर रहो, अपने से मतलब रखो, वो ज्यादा बेटर होगा। जब तक पूरी कहानी नहीं पता हो, अगर आपके रिलेशन में भी पहले पूरी कहानी जान लो, पहले अगले को बोलने का मौका दो, समझ लो फिर बोलो। उससे पहले बोलोगे तो खुद भी परेशान होगे, अपने इर्द गिर्द सबको परेशान करोगे और अपनी जिंदगी को परेशान करोगे। सेकेंड पॉइंट, तब ना बोलो अगर मान लो कि तुम बोलते हो और गुस्साए बिना नहीं रहते, तुम बोलते कम गुस्साते ज्यादा हो, तब बिल्कुल भी ना बोलो, क्योंकि गुस्सा सब कुछ बर्बाद कर देता है, आपका सब कुछ वो छीन के ले जाएगा। मैंने अपने पर्सनालिटी डेवलपमेंट में इसकी बहुत ज्यादा बहुत अच्छे से बात की है, ठीक है ना। ये चीज है कि अगर मान लो कि आपको लगता है कि मैं गुस्साऊंगा ज्यादा बोलूंगा कम, तो एकदम शांत हो जाओ, एकदम विड्रॉ हो जाओ। अगला, अगर आपको लगता है कि आपके बोलने से कोई इंसान ऑफेंड हो जाएगा तो बिल्कुल ना बोलो। आपके वर्ड्स किसी को भी ऑफेंड कर सकते हैं तो एकदम भी ना बोलो, ठीक है। ये बहुत ज्यादा डेंजरस हो सकता है, क्योंकि अगला बहुत ज्यादा बोलने से हम साइलेंट एनिमीज बनाते हैं। आपको पता है 48 लॉज ऑफ पावर में एक लॉ है कि अगर बहुत ज्यादा बोल रहे हो, बहुत अपनी बढ़ाई कर रहे हो, तो आप साइलेंट एनिमीज क्रिएट कर लेते हो, जो अंदर ही अंदर आपका बुरा चाहेंगे, नेगेटिव एनर्जीज निकालेंगे, नहीं तो वो आपके अगेंस्ट काम करेंगे। तो हमेशा याद रखना कि अगर कभी भी आपको लगता है कि मैं बोलूँगा तो अगला इंसान ऑफेंड हो जाएगा तो चुप रहो। किसी की मतलब ना चाहो कि कोई अगला इंसान जो है स्पेशली जो अगर तुम किसी को जानते नहीं हो, वो कुछ तुम्हारे में गलत या नेगेटिव इमेज बनाए। चौथा पॉइंट, अगर तुम्हारे बोलने से रिश्ते बच रहे हैं, ना बोलने से रिश्ते तो ना बोलो। रिश्तों को बचाओ, हमेशा रिश्तों को अहमियत देनी चाहिए। तुमको लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, कई बार बहस हो जाती है। मैं हमेशा अपने बच्चों से यही कहता हूँ, जो भी मेरे स्टूडेंट्स हैं, कि बेटा देखो, कभी भी जब बहस हो रही हो, अगर अगला इंसान बहुत ज़्यादा, मान लो रिलेशनशिप बहुत खराब चल रही है और अगले इंसान ने हो सकता है चीट भी किया हो, तब भी तुमको कुछ नहीं बोलना है। जितना ज़्यादा शांत रहोगे तुम उतना ही ज़्यादा जीतोगे। जैसे अभी एक बड़े मतलब है मेरा स्टूडेंट है, वो बहुत परेशान है, बहुत परेशान है, क्योंकि उसके जो माँ बाप है वो शादी के लिए नहीं मान रहे हैं। अब देखो मतलब उसके क्या लड़की के, अब वो होता क्या है कि वो लड़की पे अपना गुस्सा निकालता है। तो मैंने वही बोला है कि भाई तुम ये क्यों कर रहे हो, ऐसे तो कोई भी लड़की वो क्यों करे तुमसे शादी, नहीं करेगी वो शादी। तो अपना गुस्सा मत निकालो, रिश्ता बचाओ। रिश्ता बचाओगे कैसे? चुप रह के। हाँ, कुछ रिश्ते बचने नहीं चाहिए, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन अगर आपको लगता है ये रिश्ता बहुत प्यारा है और मेरे बोलने की वजह से ये रिश्ता खराब हो रहा है, तो विड्रॉ कर जाओ, शांत रहो। अरविंद केजरीवाल जब बहुत ज्यादा बोलते थे तो उनको विलन समझा जाता था, जब वो पूरी तरीके से विड्रॉ कर गए, आज उनको हीरो समझा जाता है। अगला पॉइंट पांचवा, जब बहुत ज्यादा आप इमोशनल हो तो मत बोलो। इमोशन सब कुछ खराब कर देते हैं। गुस्सा बहुत ज्यादा, एकदम विड्रॉ कर लो, एकदम आइसोलेट में चले जाओ। अभी आपको पता होना चाहिए कि कब मुझे गुस्सा आ रहा है, यह प्रैक्टिस से आएगा, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि कब मेरा आउटबर्स्ट होने वाला है, कब मैं गुस्साने वाला हूं। तो एकदम शांत रहना है जब बहुत ज्यादा इमोशनल हो, क्योंकि भावनाओं में पता नहीं आप क्या क्या कह दो और अगले एक दिन बाद आप रिग्रेट करोगे, ठीक है। क्योंकि भावनाओं में तो हम बहुत ज्यादा बह जाते हैं, लेकिन बाद में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है। एक दो दिन बाद हम रिग्रेट करते हैं, और आप एक साल बाद अगर मान लीजिए तब तो और ज्यादा रिग्रेट करते हैं। तो इसीलिए थोड़ा सा रैशनल डिसीजन की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि अगर बहुत ज्यादा बोलोगे, ठीक है, तो बहुत दिक्कत होता है। अगला छठा पॉइंट, अगर बहुत गुस्सा हो, गर्मा गर्मी हो माहौल में, आपको लग रहा है कि अगला इंसान जो है बहुत ही ज्यादा गुस्से में चिल्लाए जा रहा है, तो भी ना बोलो, शांत रहो, ठीक है। तो शांति बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इससे होता क्या है ना कि चीजें और आग आग को नहीं बुझाती है, आग और ज्यादा वो जला देगी। आग में अगर पेट्रोल डालोगे, आपको पानी बनना है, पानी, water is very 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 powerful, समझ रहे हो? तो इसीलिए हमेशा शांत रहो। उसके बाद अगर आपको लगता है कि मेरे बोलने से मेरी दोस्ती खत्म हो सकती है, कई बार ऐसा होता है कि दोस्तों के साथ बहुत अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे दोस्त होते हैं, उनके साथ कई बार ऐसा होता है कि कुछ ऐसी गर्मा गर्मी सी हो जाती है, लेकिन अगर आपको लगता है कि मेरे बोलने से दोस्ती खत्म हो सकती है तो भी साइलेंट रहो। तो ultimately you have to be silent.
जितना देखो बोलो वहां बोलो जहां पे आपकी जरूरत हो, जो बिना बात के बोलना इस, इस वो कोई बहुत ज्यादा बुद्धिमानी नहीं है, ठीक है। तो ये ज्यादा जरूरी है क्योंकि कम बोलो इफेक्टिव बोलो। UPSC भी यही बताता है, आंसर राइटिंग में जितना लिखो इफेक्टिव लिखो, मजा आ जाए। तो ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। बाकी आप हमारे आंसर राइटिंग कोर्स को जरूर अवेल करें। Thank you so much.